पठान में बदलेगी भगवा बिकनी, अब किस रंग की होगी बिकनी? तो क्या अब थम जाएगा विवाद? बॉलीवुड के किंग खान यानी शाहरुख खान अपनी मच अवेटेड फिल्म पठान से 4 साल बाद सिल्वर स्क्रीन पर कमबैक करने वाले हैं, लेकिन फिल्म रिलीज होने से पहले ही विवादों में फंसी है। फिल्म के बेशरम गाने पर दीपिका पादुकोण की भगवा बिकनी का जमकर विरोध हो रहा है। तो वहीं अब इन विवादों के बीच बड़ी खबर सामने आई है। फिल्म में कई बदलाव होने वाले हैं, यानी कि Censor Board ने पठान के Makers को फिल्म में बदलाव करने को कहा है। Censor Board के सूत्रों की माने तो पठान के Makers को फिल्म में कई बदलाव करने होंगे, यानी कि जिन चीज़ों का विरोध हो रहा था फिल्म में उनका बदलाव किया जाएगा। Censor Board के चेयरमैन प्रसून जोशी ने कहा, CBFC हमेशा रचनात्मक अभिव्यक्ति और दर्शकों की संवेदनशीलता के बीच सही संतुलन बनाने के लिए प्रसिद्ध है और ये मानता है कि सभी हितधारकों के बीच सार्थक संवाद के जरिए किसी भी विवाद का समाधान ढूंढा जा सकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी संस्कृति और भरोसा गौरवशाली, जटिल और सूक्ष्म है। पठान फिल्म में सबसे बड़ा विवाद दीपिका पादुकोण की बिकनी के रंग को लेकर मच रहा है, जिसको लेकर अब Censor Board ने फिल्म के Makers को बदलाव के लिए कहा है। हालांकि Censor Board ने पठान के Makers को फिल्म में क्या-क्या चेंजेस करने के लिए कहा है, इसका खुलासा अभी नहीं किया गया है। जिसके बाद बड़ा सवाल ये खड़ा हो गया है कि क्या दीपिका पादुकोण की भगवा बिकनी का कलर चेंज किया जाएगा या फिर उस सीन को एडिट किया जाएगा, क्योंकि इससे पहले कभी कपड़ों को लेकर ऐसा बवाल किसी भी मूवी में नहीं देखा गया है। दीपिका और शाहरुख का गाना Besharam Rang चाहे विवादों में आया हो, पर गाने ने चार्ट बस्टर पर टॉप किया है। इसे 2 हफ्तों में 150 मिलियन व्यूज मिले हैं। अभी भी Besharam Rang ट्रेंड करता है। इस गाने को विवाद का भरपूर फायदा मिला। पठान का दूसरा गाना जियो पठान भी जबरदस्त हिट हुआ। पठान फिल्म 25 जनवरी को रिलीज होने वाली है। इस फिल्म के जरिए शाहरुख खान 4 साल बाद सिल्वर स्क्रीन पर वापसी करेंगे। पठान फिल्म में किंग खान की जोड़ीदार दीपिका पादुकोण हैं। हालांकि फिल्म रिलीज होने से पहले विवादों में फंस गई। दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान का हिंदू संगठनों ने खुलकर विरोध किया और कहा कि फिल्म से हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाई जा रही है। हिंदू संगठनों ने शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण के पुतले तक जलाए। यहां तक कि ट्विटर पर हैशटैग पठान ट्रेंड भी करने लगा। लेकिन इन सब के बीच अब Censor Board ने संज्ञान लिया है और पठान के Makers से फिल्म के कई सीन्स में बदलाव की बात कही है। हालांकि वो बदलाव कौन-कौन से होंगे ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। वहीं माना यह जा रहा है कि फिल्म में जिन चीज़ों को लेकर सबसे ज़्यादा विवाद है उसमें बदलाव किए जाएंगे, जिससे पठान फिल्म को लेकर बवाल थम जाएगा।
इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।